So guys finally wait is over और लगभग मुझे एक साल हो गया है इस बाइक को लिए हुए R one five M Yamaha की, और मैंने इसको लगभग दस हज़ार से ऊपर चला दिया, लगभग दस हज़ार तीन सौ मैंने चला दिया है। और मैं आज आपको अपना पूरा ऑनेस्ट रिव्यू शेयर करूंगा कि आपको इस बाइक को लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। हे एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। और आज आ, सोच रहा हूँ कि आपको रिव्यू दे दूँ अपनी बाइक का। एक्चुअली एक साल होने वाला है मेरी बाइक को, और एक साल में लगभग बहुत कम वीडियो मैंने बनाई होंगी, मतलब बहुत कम, बहुत मेरे ख्याल से एक दो ही मैंने वीडियो बनाई है अपनी बाइक के ऊपर। लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि काफ़ी लोगों की डिमांड है कि भाई अपने बाइक के बारे में बताओ, तो मैं सोच रहा हूँ क्यों ना एक आ, अच्छा सा रिव्यू शेयर किया जाए कि बाइक में क्या कमियां हैं और क्या-क्या दिक्कतें आई हैं मुझे एक साल में, और वो सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। तो पहले गाड़ी को धुलवा लेते हैं, उसको वॉश करवाएंगे बढ़िया से, उसके बाद दिखाएंगे, क्योंकि गाड़ी काफ़ी ज़्यादा गंदी और बारिश का मौसम है। फैज़ इंतज़ार कर रहा है, चलते सीधा नीचे। Welcome back to my YouTube channel everyone, I hope you are doing well. तो गाड़ी तो अपनी वॉश हो गई है और पूरी तरह से वॉश हो गई, और अभी यहाँ से चलते हैं हम लोग जनेश्वर के पास जाएंगे या फिर कोई भी एकदम सन्नाटी जगह जहाँ पे प्रॉपर इस गाड़ी का रिव्यू दे पाएँ आपको। और फैजी को इसलिए साथ में लाए हैं क्योंकि फैजी बताएगा, इसको थोड़ा सा गाड़ी के बारे में ज़्यादा नॉलेज है और इसीलिए मैं इसको लेके आया हूँ, और ये थोड़ा बहुत डिटेल बताएगा कि क्या है कमी। क्यों भाई?
हाँ बिल्कुल बताएंगे भाई, वैसे तो कमी ही कमी ज़्यादा है।
<laughs> कमियाँ बहुत है गाड़ी में, आ, तो वो सारी चीज़ें आपको बताएंगे। So guys finally wait is over और लगभग मुझे एक साल हो गया है इस बाइक को लिए हुए R one five M Yamaha की, और मैंने इसको लगभग दस हज़ार से ऊपर चला दिया, लगभग दस हज़ार तीन सौ मैंने चला दिया है। और मैं आज आपको अपना पूरा ऑनेस्ट रिव्यू शेयर करूंगा कि आपको इस बाइक को लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। मतलब जो भी मुझे कमियां लगेंगी और जितना भी मैंने झेला है एक साल में और जितना भी कुछ एक्सपीरियंस किया, वो सारी चीज़ें आज आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो वीडियो को पूरा देखिए, और अगर आप भी लेने की फिराक में हैं Yamaha R one M, R one five M, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा ताकि आप डिसाइड करें कि आपको लेना है या फिर नहीं लेना इस बाइक को। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो गाइज़ अभी आपको बताते हैं इसके प्रॉज एंड कॉन्स के बारे में। पहले प्रॉज की बात कर लेते हैं, उसके बाद कॉन्स की बात करेंगे। और आ, मुझे जो सबसे अच्छी चीज़ लगी भाई बाइक में वो है इसका लुक। लुक भाई एकदम कमाल, आर वन एम से इंस्पायर हुई है, जो कि छत्तीस लाख की आती है Yamaha R1M, और उससे ये इंस्पायर हुई है। मैंने अभी देखा, आपको फ़ोटो में लगा दूंगा, आप देख लीजिएगा। तो एकदम सेम लुक है, उसी के जैसा पूरा बनाया गया है। और मुझे जो इसमें और अच्छी चीज़ें ये लगी कि एवरेज इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और तुम बताओ फैजी, तुमको क्या इसमें मतलब अच्छा लगा मेरी बाइक में अभी तक जो तुमने देखा?
तो सबसे पहले तो भाई इसका लुक बहुत ही ज़्यादा प्यारा है और इसका माइलेज भी काफ़ी अच्छा है, चालीस पैंतालीस पैंतालीस तक के निकाल देती है हाईवे पे,
हम्म। आराम से निकल जाती है। और कुछ कुछ लोग ने बोला कि अगर आप और अच्छे से चलाओगे तो ऊपर भी जा सकती है।
ऊपर भी जा सकती है।
तो मुझे माइलेज में भाई काफ़ी ज़्यादा कमाल की लगी। और जो उसका मीटर है, मीटर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। बस कुछ कुछ चीज़ें की कमी लगी मीटर में, जैसे कि आ, उसके बारे में आगे बात करेंगे। और बाकी टायर वायर तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, काफ़ी बड़े मोटे टायर हैं। और बाकी और हाँ, क्विक क्विक शिफ्टर दिया गया है इसमें।
क्विक शिफ्टर
क्विक शिफ्टर से ये फ़ायदा है कि आप गाड़ी जब दौड़ा रहे हो तो आपको बार बार क्लच दबाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप आराम से गियर उठा सकते हो। और मैंने उठा के तो देखा ही, ये शिफ्ट करके देखा है ऊपर, लेकिन आ, मुझे लगता था कि अगर हम गियर डाउन करेंगे तो भी दिक्कत आएगी, लेकिन ऐसा नहीं है। मैंने कई बार गियर डाउन भी कर लिया है बिना क्लच दबाए। तो वो कभी-कभी मैं करता हूँ जब मुझे बहुत ज़्यादा वैसा लगता है, आलस आती है कि भाई चलो वो कर लेते हैं। जो मैंने आपको बताया था कि अगर हम गियर को डाउन कर देंगे बिना क्लच दबाए तो उसकी वजह से हमारा पीछे का भैया लॉक नहीं होता। वो एक्चुअली स्लीपर क्लच दिया गया है इसमें, इसलिए ऐसा होता है। और बाकी इसकी हेडलाइट की बात कर लें, इसका फ्रंट का व्यू भाई काफ़ी ज़्यादा मुझे अच्छा लगा, काफ़ी ज़्यादा, मतलब आप देख सकते हो एकदम हैवी मस्कुलर व्यू। और आप देख सकते हो इसमें डीआरएल जो दिया गया है वो काफ़ी ज़्यादा तगड़ा व्यू प्रोवाइड करता है। अगर रात में आप गाड़ी चला रहे हो, इसमें दो मोड दिए गए हैं, अपर और डिपर। तो ये मेरे ख्याल से अभी अपर पे लगी हुई है, ये अपर है और ये डिपर है।
हम्म, अपर पे लगी है।
तो अभी जो आप देख रहे थे वो अपर था और ये अभी डिपर पे लगी हुई है। अपर जलाना, हाँ ये है अपर और वो है नीचे डिपर। तो आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा अच्छा व्यू प्रोवाइड करती है रात में, अभी तो पता नहीं चलेगा आपको। बाकी मुझे इसके मिरर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे। गाड़ी बंद कर देते हैं।
एग्जॉस्ट साउंड सुना दो।
एग्जॉस्ट तो भी सुनाएंगे इनको बाद में। और आप देख सकते हो इसके मिरर भाई काफ़ी अच्छा प्रोवाइड करते हैं व्यू पूरा आराम से। मुझे तो कोई दिक्कत नहीं होती, बाकी और किसी को दिक्कत होती होगी तो मुझे नहीं पता, लेकिन मेरे मेरे लिए तो काफ़ी अच्छे मिरर हैं, मैं हमेशा इनको खोल के ही चलाता हूँ। और इसके जो बटन है ये मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा आ, कि आराम से बस, हाँ इन बटन की और ये इस सब की तो क्वालिटी अच्छी है। और ये जब आप इसको दबाओगे, आ, अभी ये रन पे है, अभी ये रन पे है, उसके बाद आप इसको दबाओगे तो स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। और ये स्टॉप, काफ़ी अच्छी चीज़ लगी मुझे। और ये आप देख सकते हो फोक्स, इसमें गोल्डन कलर के फोक्स लगे हुए हैं, ये अपसाइड डाउन फोक्स लगे हुए हैं, यूएसडी फोक्स जिसको बोलते हैं। और ये डेढ़ सौ सीसी के हिसाब से भाई आ, मतलब ऐसी पहली गाड़ी है जिसमें ये आपको मिलेगा डेढ़ सौ सीसी के हिसाब से, वरना काफ़ी महंगी गाड़ियों में ये चीज़ आता है, जैसे बीएमडब्ल्यू हो गया आपका और अपाचे तीन दस हो गया, तो उसमें ऐसा मिलता है आपको। के टी एम में भी आपको मिल जाएगा अब। बाकी ये स्विचेस वगैरह हैं, आप देख सकते हो, ये अपर डिपर का है और ये पास का है, और ये आपका इंडिकेटर है, और ये हॉर्न, हॉर्न काफ़ी ज़्यादा लाउड है। अगर आप बिना हेलमेट के गाड़ी चलाओगे, वैसे तो बिना हेलमेट के मैं चलाता नहीं हूँ, लेकिन कभी अगर बैठता हूँ यहाँ पे और हॉर्न दबाता हूँ तो भाई बहुत ज़्यादा लाउड मुझे सुनाई देता है, क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पे लगे हुए हैं, यहाँ पे लगे हुए हैं आपके हॉर्न। तो चलिए अब इसके मीटर के बारे में बात कर लेते हैं। इसके मीटर में आप देख सकते हो यहाँ पे आपको यहाँ पे बटन दिया गया है, इसको आप दबाओगे, अगर आगे की तरफ पुश करोगे इस बटन को तो आपको यहाँ पे चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। मैं जूम कर देता हूँ थोड़ा ताकि आप समझ में आ जाए आपको, आप देख सकते हो। और अभी ये आप देख सकते हो ट्रिप टू है, ये एफ़ है, और ये आप देख सकते हो कि मैंने कितना चलाया है इस गाड़ी को, लगभग दस हज़ार दो सौ चौरासी।
चौरासी।
<laughs> मुझे हिंदी में नहीं प्रोनाउंस करना आता नंबर सही से। और ये रहा मीटर इसका। और मीटर में आपको दिखा दें क्या क्या फीचर मिलते हैं। जैसे आप ऑन करोगे, ये सारे इंडिकेटर हैं। और यहाँ पे अभी एक लाइट जल रही थी, पता नहीं अभी क्यों नहीं शो कर रहा है। यहाँ पे इंजन वाली लाइट है, पता नहीं पेट्रोल वाली कुछ ब्लिंक कर रही थी। ये एबीएस दिखा रहा है कि एबीएस इस गाड़ी में लगा हुआ है। सो गाइस इसमें ट्रैक्शन कंट्रोल भी दिया गया है जिसको टीसीएस बोला गया है। और इसमें होता यह है कि जब पीछे वाला व्हील ज़्यादा तेज़ी से नाचने लगता है और आगे वाला कम तेज़ी से नाचता है, मतलब दोनों की स्पीड सेम नहीं रहती है, तो गाड़ी अपने आप पावर कट कर देती है ताकि गाड़ी में मतलब स्किड ना हो गाड़ी। तो अभी मैं आपको लाइव डेमो दिखाता हूँ कि कैसे काम करती है। मैं अगली ब्रेक दबाए रहूँगा और क्लच छोड़ दूँगा, आ, तो पीछे वाला पहिया नाच जाएगा और आगे वाला तो लॉक ही रहेगा, तो अपने आप टीसीएस ऑन हो जाएगा। तो दिखाता हूँ आपको करके।
आप देखिए मैंने ब्रेक दबा दी है और मैं अभी क्लच छोड़ रहा हूँ और आप देखिएगा कि टीसीएस ऑन हो जाएगा। मैं एक्चुअली मैं बर्नआउट मारने की कोशिश करूँगा। ये देखिए, मैंने क्लच पूरा छोड़ दिया था, यहाँ पे टीसीएस लिख के आया था। तो इससे अगर आप पूरा क्लच छोड़ दोगे तो गाड़ी बंद भी हो जाएगी, अगर हल्का छोड़ोगे तो गाड़ी में पावर कट होता रहेगा। अभी मैं आपको मीटर पे दिखाऊंगा कि मीटर पे क्या शो करता है। इधर आना, आप देखिए मैंने मैंने क्लच आ, आ, मैंने ब्रेक दबा के रखी है और मैं क्लच छोड़ रहा हूँ। तो आपने देखा टीसीएस कितनी प्रॉपरली काम कर रहा है। और मेरे साथ कई बार हुआ है कि भाई बजरी पड़ी रहती है तो मैं गाड़ी आगे कर रहा होता हूँ और गलती से थोड़ा सा जल्दी छूट जाता है, भाई पीछे वाला टायर एकदम स्पिन कर जाता है। लेकिन टीसीएस की वजह से मैं बहुत बार बचा हूँ अपनी गाड़ी को लेके गिरने से। तो काफ़ी अच्छा फीचर लगा मुझे ये। और आगे आप बात, और अगर आप कीचड़ वाली जगह में जाओगे या फिर थोड़ा स्लिपरी एरिया रहेगा तो वहाँ पे टीसीएस काफ़ी अच्छे से काम करेगा। तो अभी आपको इसकी आवाज़ सुनाऊंगा। इसका ये इसमें मैंने कुछ भी चेंजेस नहीं कराए हैं एग्जॉस्ट में, जो कंपनी से लग के आया था एग्जॉस्ट वही एग्जॉस्ट मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। तो देखिए, एक्चुअली दिक्कत क्या है, स्टैंड में गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी तो पहले मुझे न्यूट्रल करना पड़ेगा तब स्टार्ट होगी। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है भाई कि स्टैंड आप जैसे ही लगाओगे वैसे ही गाड़ी अपने आप बंद हो जाएगी। कि भाई कभी-कभी क्या होता है स्टैंड लगा रह जाता है और एक्सीडेंट हो जाता है, तो ये एक सेफ्टी फीचर है। तो पहले मैं इसको न्यूट्रल कर लेता हूँ। न्यूट्रल हो गई, अब आराम से स्टार्ट हो जाएगी। ये है इसका आइडियल साउंड, आप इसका आइडियल साउंड सुन सकते हो। काफ़ी मतलब मिनिमम सा है और मुझे तो अच्छा लगा। दुख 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 आवाज़ काफ़ी अच्छी लगी मुझे। और अभी थोड़ा सा रैप करते हैं और दिखाते हैं आपको। तो I hope आपको अच्छा लगा होगा आवाज़। और फ्लाई बाय का साउंड थोड़ा सा अलग आता है, ये तो खड़ी गाड़ी है तो इसका तो अलग ही आएगा साउंड। मुझे तो भाई पर्सनली मुझे आ, अच्छा लगा, मतलब इतना भी अच्छा नहीं लगा जितना भाई आ, सुपर बाइक का होता है। इस बाइक के हिसाब से मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और अभी बात कर लेते हैं इसके कॉन्स के बारे में, जो कि भैया उसका मैं बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रहा था बताने के लिए। इतना ज़्यादा भाई मैं मतलब फ्रस्ट्रेटेड हूँ कह सकता हूँ, क्योंकि भाई आपको मैं एक चीज़ दिखाता हूँ। तो मैं आपको बता दूँ, ये कोई दाग धब्बा नहीं है, ये इसका पेंट है जो कि उखड़ने लगा है भाई। मतलब कुछ भी भाई, yamaha क्या कर रहे हो, ये कैसा पेंट दिया है आपने। और तो और ये देखो भाई, ये ये आपको दिख रहा है, ये पेंट है जो कि उखड़ रहा है, और भी कई जगह से, अबे मत करो <laughs> वो उखड़ जाएगा। और आपको दिखा दूँ, छोटा छोटा सा है ये, ये देखिए। ऐसा भी नहीं है कि गाड़ी कहीं लड़ी है या कुछ हुआ है, मैं बहुत संभाल के अपनी गाड़ी यूज़ करता हूँ, उसके बाद भी ये पेंट उखड़ रहा है। तो पेंट की क्वालिटी भाई एकदम घटिया, मतलब इससे ज़्यादा घटिया क्वालिटी मैंने आज तक नहीं देखी। इससे पहले मेरे पास पल्सर 220 थी, उसका पेंट तो भाई अभी तक नहीं उखड़ा। वो भाई मजबूती में उसकी क्या ही कहने उस गाड़ी के। और बाकी भाई प्लास्टिक जो यूज़ किया गया है इसमें, वो भी बहुत ज़्यादा घटिया यूज़ किया गया है, आप देख सकते हो। ये फैजी ज़रा करना जो कर रहे थे वहाँ पे,
बिल्कुल चीप क्वालिटी का है।
एकदम भाई एकदम चीप।
ये देखिए कितना कितना कमज़ोर है।
फिर से फिर से करना, हाँ, हाँ, ये देखो, अगर ये एक बार गिरी तो ये गई दफ्ती भाई एकदम।
बिल्कुल, ये देखिए, बिल्कुल दफ्ती लग रही है बिल्कुल।
ये प्लास्टिक यूज़ किया गया है इस गाड़ी में दो लाख दस हज़ार देने के बाद। तो भाई बहुत ही घटिया। और भाई सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करने वाली जगह ये है, आप ये देख रहे हो, ये इतना घटिया, इतना चीप, इतना ज़्यादा चीप कभी मैंने कोई मटेरियल नहीं देखा। इससे ज़्यादा घटिया और चीप मटेरियल मैंने आज तक नहीं देखा किसी भी बाइक में। एक्चुअल में मैं इसको मेरी आदत है भाई इसको पीछे करके घसीटने की, इसको मैंने यूँ किया था और ये पूरा टूट गया था। उसके बाद आकाश पे बैठा तो ये पूरा अलग हो गया था। ये तो मैंने नया लगवाया है, वो भी अट्ठारह सौ रुपये का। इतने घटिया प्लास्टिक के मैंने अट्ठारह सौ रुपये दिए, जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा था देते वक्त। और इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में नहीं दिए थे, क्योंकि स्टार्टिंग में ही ये टूट गया था। लगभग गाड़ी को लिए हुए मुझे दो महीना हुआ था, दो महीने के अंदर ये टूट गया था और उसके बाद मुझे नया लेना पड़ा। लेकिन मैंने तुरंत लिया नहीं, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा था वो चीज़ देख के कि भाई इतनी जल्दी नहीं लेना चाहिए। तो दोनों तरफ भाई सेम घटिया मटेरियल यूज़ किया गया है। प्लास्टिक भाई बहुत घटिया, पेंट बहुत घटिया, बाकी लुक खाली अच्छा है, लेकिन लुक का क्या करेगा इंसान जब गाड़ी नहीं रहेगी, है ना।
हम्म।
और इंडिकेटर भी इसका टूट गया था, ये दूसरा इंडिकेटर मैंने लगवाया है ओरिजिनल yamaha से।
ये देखो, ये अलग है।
ये आप देख सकते हो, ये यहाँ पे एकदम सपाट चट्टान और यहाँ पे पहाड़, तो अलग है। बाकी और एक और चीज़ जो कि मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा घटिया लगी, क्योंकि इसका, इसके साथ जो आपको ऐप बताया जाता है yamaha कनेक्ट, ये रहा, और ये खाली शो ऑफ है भाई। स्टार्टिंग में मुझे लगा कि भाई बहुत अच्छी चीज़ है, फ़ोन आएगा यहाँ पे डिस्प्ले करेगा, बट स्टार्टिंग में एक दो महीना इसका ऐप चला, उसके बाद अभी इसका ऐप मैं आपको ओपन करके दिखाऊंगा ना तो क्रैश हो जाता है, वो ओपन ही नहीं होता है और कोई सेंस नहीं ना, कोई बिल्कुल भी बकवास चीज़ है भाई। आज एक साल हो गया yamaha ने ऐप एप्लीकेशन पे कोई वर्क नहीं किया और अब वो ऐप चलता भी नहीं है। स्टार्टिंग में तो चलता भी था जब गाड़ी आई थी नई नई, अब वो ऐप ही नहीं चलता है, काम ही नहीं करता है। बाकी एक और चीज़ आपको दिखाऊं, आप खुद ही नोटिस कर लोगे वो चीज़ कि मैं क्या दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये पेंट थोड़ा ज़्यादा ब्लू है जैसा मतलब था, और आप ये देख सकते हो ये ब्लू कहीं से नहीं लग रहा है, फेड हो गया है भाई, कलर फेड हो गया है, कलर लिटरली भाई दो लाख दस हज़ार दिए हैं मैंने इस गाड़ी के लिए, जिसका प्लास्टिक घटिया, जिसका पेंट घटिया, जिसका एक और पेंट घटिया।
फेड हो गया है इसका कलर, पेंट घटिया।
<laughs> ये भी ये भी आप दोनों में कलर डिफरेंस देख सकते हो, साफ साफ दिख रहा होगा आपको। ये ब्लू है, ये फेडेड ब्लू है। और आप ये मत समझिएगा कि मैंने इसको ब्लू किया है बाद में, ये जैसा है वैसा ही है, कंपनी से जैसा मुझे मिला था वैसा ही है ये। और हाँ, बाकी और क्या ही बता दें आपको इस गाड़ी से रिलेटेड। मुझे जो पर्सनली भाई एक्सपीरियंस लगा वो मतलब ना ज़्यादा अच्छा लगा ना ज़्यादा ख़राब लगा, बस अच्छा इसीलिए लगा कि भाई गाड़ी मतलब जब भगाना होता है तब भागती भी है, जब आराम से चलानी होती है आराम से चलती है। और चलाने में थोड़ी सी दिक्कत आती है क्योंकि थोड़ा सा वज़न पड़ता है इस पर ऐसे बैठ के, तो पीछे वाले को थोड़ी सी दिक्कत होती है जो पीछे बैठता है। और अगर मुझे पीछे करना रहता है गाड़ी तो अब मैं इसको पकड़ के करता हूँ, ये यहाँ से पकड़ के मैं पीछे कर लेता हूँ, इसको पकड़ता नहीं हूँ बिल्कुल। बाकी
पावर की बात कर लो,
पावर पावर में मुझे काफ़ी ज़्यादा कमी लगी। पहले मेरे पास 220 थी लेकिन उसमें इनिशियल पावर काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी, लेकिन इसमें इनिशियल पावर इतनी अच्छी नहीं है, मतलब उससे तो अच्छी है, 220 से अच्छी तो है लेकिन इससे अच्छी नहीं है। और आ, क्या बोलते हैं कि डेढ़ सौ के हिसाब से पावर मुझे ठीक लगी, लेकिन आकाश की मैंने चलाई है उसके में काफ़ी ज़्यादा पावर थी, उसकी वर्जन थ्री थी, ये वर्जन फोर है, वर्जन फोर में पावर कम करी गई है, बट क्या कर सकते हैं, आ, पावर का मुझे इतना यूज़ होता नहीं पर्सनली, तो मुझे तो ठीक लगी पावर, इतनी अच्छी नहीं लगी, बस ठीक लगी।
इनिशियल थोड़ा सा कम और इस प्राइस रेंज में इससे अच्छी इनिशियल वाली बाइक्स है, आर एस है, एन एस है, उनका इनिशियल इससे थोड़ा ज़्यादा अच्छा है।
इनिशियल काफ़ी ज़्यादा कम है। आ, हम्म हम्म।
और बाकी टॉप एंड में तो यही निकल जाती है उनसे।
टॉप एंड में तो भाई कमाल की है, मतलब इंजन इंजन तो ठीक है, बस मुझे बिल्ड क्वालिटी पेंट क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा घटिया लगी, और प्लास्टिक जो इसमें यूज़ किया गया है वो भी बहुत घटिया है। बस दिखने में अच्छा है, लेकिन जब फिर से मैं बोलूँगा गाड़ी नहीं रहेगी तो फिर इंसान क्या करेगा, जब टूट टाट जाएगी पूरी गाड़ी। अगर अभी तक तो मैंने इसको इतना संभाल के चलाया कि गिरी भी नहीं है ये गाड़ी, अगर गिर जाएगी तो क्या होगा, मैं यही सोच सोच के इसको बहुत ज़्यादा संभाल के चलाता हूँ, क्योंकि ऑलरेडी इतना घटिया प्लास्टिक यूज़ किया गया है, क्या ही बोलें। और बाकी हाँ, सारी चीज़ें बता दी हैं। तो भाई यही सारी चीज़ें थी जो मैंने आपसे शेयर कर दी। और अगर आपके पास भी yamaha की कोई बाइक है तो आप भी अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हो कमेंट बॉक्स में। और जो अगर मेरे से कुछ छूट गया है और अगर आपके पास भी Yamaha R1M है और अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आप भी कमेंट करके बता दो कि मेरे से ये चीज़ छूट गई है या फिर आपको वो चीज़ अच्छी लगी या नहीं अच्छी लगी। वो सारी चीज़ें आप कमेंट बॉक्स में लिखो और बताओ ताकि वो और लोगों तक भी वो बात पहुँचे और कंपनी तक पहुँच जाए तो ज़्यादा अच्छा है भाई, क्योंकि वही अगले साल नई बाइक लाएगी। और फैज़ी, तुमको, तुम अपना एक्सपीरियंस कुछ शेयर करना चाहोगे?
हम भाई क्या शेयर करें, हमने ज़्यादा चलाई नहीं है, ये वी थ्री चलाई है हमने, वो तो काफ़ी अच्छी है, उसकी पावर भी अच्छी है।
हाँ।
बस थोड़ा सा अगर आप पिलियन बैठा के चलाओगे तो थोड़ी सी इनिशियल में थोड़ा सा आपको पावर कम लगेगी, लेकिन अगर आप सिंगल चलाओगे ये हो या वी थ्री हो तो आपको सही लगेगा, अच्छा लगेगा कि हाँ पावर है।
देखो भाई मज़ा तो आती है भगाने में, वो बात मैं डिनाई नहीं करूँगा।
हम्म।
बस जो मुझे पर्सनली बेकार लगा कि इतना पैसा भाई, क्योंकि मैंने कैश ली थी दो लाख दस हज़ार की बाइक, सोचो, और उसके बाद अगर मुझे ऐसा एक्सपीरियंस मिलेगा तो फिर कितना ख़राब लगेगा। आप खुद सोचो कि भाई आ, पेंट उसका उखड़ रहा है और बाकी ये टूट रहा है, तो भाई किसको अच्छा लगेगा ये चीज़ें। तो यही सारी चीज़ें मुझे बेकार लगी। वैसे ओवरऑल बाइक तो मुझे अच्छी लगी आ, कि भाई लुक भी अच्छा है कहीं जाओ तो, और ऊपर से इतनी कम बाइकें हैं ये लखनऊ में, तो फिर थोड़ा सा
माइलेज भी काफ़ी अच्छा है।
माइलेज काफ़ी अच्छा है। तो इन सब चीज़ों को आ, देखते हुए मुझे इतना भी वो प्रॉब्लम नहीं हुई कि भाई चलो ठीक है यार, कौन सा हमको ज़िंदगी भर यही बाइक चलानी है, वो तो चेंज करते रहेंगे। बाकी आपको कैसा लगा मेरा ऑनेस्ट रिव्यू और कमेंट करके बताइए, और अगर आप भी लेने जा रहे हो बाइक तो उसके लिए कॉन्ग्रेचुलेशन, और कमेंट करके बताइए कि आप कौन सी बाइक लेने जा रहे हो, आप ये वाली लोगे या नहीं लोगे अब। तो बाकी मिलते हैं कोई और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.